Hello student, welcome to Amresh Vishwakarma YouTube channels. और आज हम लोग क्लास एट के साइंस में एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है micro organism friend and foe. Means सूक्ष्म जीव इसको बोलते हैं, सूक्ष्म जीव मित्र और शत्रु, मित्र एवं शत्रु, ये चैप्टर का नाम। फो मीन्स होता है शत्रु, दुश्मन, ठीक है। और माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मतलब हुआ स्टूडेंट सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म का मतलब होता है बहुत ही छोटे छोटे, इतने छोटे कि हम <clears throat> नंगी आँखों से, नेकेड आइज से हम उनको नहीं देख सकते। जैसे मार्कर ये दिख रहा है हमें, ठीक है, बिना चश्मा या बिना किसी मैग्नीफाइंग ग्लास या माइक्रोस्कोप की हेल्प से हम इस मार्कर को देख पा रहे हैं। लेकिन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ऐसे नहीं होते हैं। माइक्रो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो इतने छोटे हो, छोटे होते हैं, इतने टाइनी होते हैं, इतने टाइनी होते हैं कि आप बिना किसी डिवाइस से उनको देख ही नहीं पाओगे, ठीक है। चलिए, सो आइए स्टूडेंट हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, इसी को it is also called microbes, इसी को माइक्रोब्स कहा जाएगा, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या माइक्रोब्स। <clears throat> स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग इसकी डेफिनेशन देखते हैं, ठीक है। सो दोज लिविंग ऑर्गेनिज्म, मतलब ऐसे जीव जो लिविंग हो, जीवित हो, जिंदा हो, है ना, हमारे आसपास का, अराउंड अस, विच, है ना, which we can't, which we can't see with naked eyes, खुली आँखों से, बिना किसी यंत्र या बिना किसी डिवाइस की मदद से हम नहीं देख पाए, ऐसे लिविंग थिंग को माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या माइक्रोब्स कहते हैं स्टूडेंट। माइक्रो ऑर्गेनिज्म माइक्रोब्स का मतलब हो गया कि ऐसे जीव जो जिंदा हो, जिसको हम बिना देख ही नहीं पाए, बिना किसी डिवाइस की हेल्प से, उसको देखने के लिए हमको डिवाइस की हेल्प चाहिए, लाइक हमें मैग्नीफाइंग ग्लास या या माइक्रोस्कोप, सिंपल माइक्रोस्कोप या कंपाउंड माइक्रोस्कोप, यानी कोई ना कोई डिवाइस है या टूल हमें लेने पड़ेंगे, यंत्र लेने पड़ेंगे जिसके हेल्प से हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देख पाएँगे स्टूडेंट, ठीक है। ये तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या माइक्रोब्स भी कहते हैं, हिंदी में इसको सूक्ष्म जीव कहते हैं स्टूडेंट। ये पहली बात। दूसरी बात ये है कि <clears throat> ऐसा कहा जाता है कि इस अर्थ पर सबसे पहले ऐसा माना गया है कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ही जो थे ना सबसे पहले इस अर्थ पे आए थे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या है? Oldest, oldest form of life, यानी कि इस अर्थ पर ऐसा कह सकते हैं कि सबसे पहले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ही आया था, ठीक है, है ना। ये ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ लाइफ यानी कि जीवन का सबसे पुराना, सबसे जो है ना प्राचीन प्रकार है, ठीक है। यानी कि सबसे पहले लाइफ के रूप में जो अर्थ पर आई थी वो चीज़ थी माइक्रो ऑर्गेनिज्म। आज से कितने साल पहले? 3.8 बिलियन ईयर्स, है ना, 3.8 बिलियन ईयर्स है ना पहले ये सबसे पहले आया था। और स्टूडेंट यहाँ एक चीज़ और आपको नोटिस करना होगा कि सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम जो है सबसे पहली बार जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है इनको ऑब्जर्व किसने किया था? फर्स्ट टाइम, है ना, फर्स्ट टाइम से <clears throat> micro organisms was were observed by, ठीक है। सबसे पहले किसने इस चीज़ को ऑब्जर्व किया था? तो उनका नाम था एंटोन वॉन, है ना, ल्यूवेनहोक। उनका नाम था स्टूडेंट, उनका नाम था एंटोन वॉन, ठीक है, एंटोन वॉन ल्यूवेनहोक। सबसे पहले ये हॉलैंड के थे, ये फ्रॉम हॉलैंड, ये हॉलैंड के रहने वाले थे, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले जो है micro organism first time observe किया था, देखा था, अवलोकन किया था, ठीक है। चलिए <clears throat> अब स्टूडेंट हम आगे इसमें समझते हैं ये कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो साइज जो होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का वो डिफरेंट डिफरेंट होता है, है ना। कुछ काफ़ी बड़े होते हैं जिनको आप बिना मैग्नीफाइंग ग्लास के देख सकते हैं, और कुछ इतने छोटे होते हैं कि जिनको आप मैग्नीफाइंग देखने के लिए हमें मैग्नीफाइंग ग्लास की ज़रूरत पड़ेगी स्टूडेंट, ठीक है। चलिए सो अभी हम लोग देखते हैं कि classification of micro organisms. Micro organisms जो होते हैं उनके क्लासिफिकेशन मतलब उनके प्रकार, है ना, उनको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, कितने भागों में डिवाइड किया गया है, आइए उसको जानते हैं। सो, आप अगर हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यहाँ समझें तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम मेनली चार पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला जो उसका जो पार्ट हो जाएगा, सबसे पहला जो उसका टाइप हो जाएगा वो कहलाएगा बैक्टीरिया। बैक्टीरिया कहलाएगा। एक्चुअली जो बैक्टीरिया का जो सिंगुलर होता है, एसएल का मतलब हो गया स्टूडेंट यहाँ सिंगुलर, बैक्टीरिया का सिंगुलर होता है बैक्टीरियम, ठीक है। अच्छा, दूसरा माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होगा, ये फर्स्ट हो गया, दूसरा जो हो जाएगा वो हो जाएगा फंगी या फंजाई। इसको फंगी पढ़ेंगे या फंजाई पढ़ेंगे, इसका जो सिंगुलर होगा वो होगा फंगस, वो होगा फंगस। और जो तीसरा होगा स्टूडेंट वो होगा आपका प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ, इसका प्रोटोजोवन, प्रोटोजोवन, ठीक है। और फोर्थ जो होगा वो होगा अलगी, सिंगुलर अलगा, ठीक है। ये चार, चार तरह का मेनली माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है। वायरस को जो है अलग रखा गया है क्योंकि वायरस का जो बिहेवियर होता है, उसका जो बिहेवियर होता है, व्यवहार होता है, उसका जो, उसका जो, उसकी जो नेचर है, तो नेचर जो वायरस की है वो बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ और एल्गी से अलगी सबसे अलग है, डिफरेंट है, इसलिए इसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिस्ट से अलग कर दिया गया है। और इसको हम लोग सेपरेटली पढ़ेंगे, अलग हम इसको इसके बारे में जानेंगे, इसको समझेंगे, ठीक है। चलिए, सो आइए हम सबसे पहले जानते हैं यहाँ पर जो है बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया का जो स्टडी होता है स्टूडेंट, बैक्टीरिया का जो स्टडी होता है उसको बोलते हैं bacteriology. What is bacteriology? Study of a, study of bacteria. हम शॉर्ट में यहाँ लिख रहे हैं, बैक्टीरिया लिखा हुआ है। Bacteriology is the study of bacteria. Now student, can you tell me that कि what is the <clears throat> what is the study of fungi called for? Fungi के स्टडी को क्या बोलते हैं, ठीक है। फंजाई के स्टडी को क्या बोलते हैं? तो फंजाई के स्टडी को बोलते हैं mycology. What is mycology? Study of a fungi. What is mycology? Study of a fungi, ठीक है। अब यहाँ पर स्टूडेंट आगे है <clears throat> कि जो प्रोटोजोआ है इसके स्टडी को क्या बोलते हैं? प्रोटोजोलॉजी। इसके स्टडी को बोलते हैं प्रोटोजोलॉजी बोलते हैं स्टूडेंट, ठीक है। और जो अलगी है इसके स्टडी को बोलते हैं फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी बोलते हैं इसके स्टडी को। तो इस तरह से हमने देखा कि बैक्टीरिया के स्टडी को, बैक्टीरिया का सिंगुलर फॉर्म बैक्टीरियम होगा and singular form of fungi या fungi is called fungus and singular form of protozoa is called protozoans and singular form of alga is called है ना, algae is called alga. And the study of bacteria is called bacteriology, and study of fungi is called mycology, and study of protozoa is protozoology, and study of, uh, algae is called phycology. ठीक है स्टूडेंट, यहाँ एक चीज़ ध्यान देंगे, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सूक्ष्म जीव, यानी कितने छोटे जीव जिसको हम लोग खुली आँखों से नहीं देख सकते हैं। तो एक चीज़ आप यहाँ नोट कर लेंगे कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के स्टडी को क्या कहते हैं, study of micro organisms. So study of micro organism is called microbiology, उसको कहते हैं माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं student. Study of micro organism is called microbiology. और जो, जो <clears throat> लोग या जो पीपल, जो साइंटिस्ट, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का स्टडी करते हैं उनको क्या बोलेंगे, the person, है ना, अ, the person involve in study of, involve in the study of, in the study of micro organism, micro organisms के जो स्टडी में लोग पार्टिसिपेट करते हैं, जो लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म के स्टडी में लगे रहते हैं उनको बोलते हैं माइक्रो, माइक्रो बायोलॉजिस्ट कहते हैं स्टूडेंट, माइक्रो बायोलॉजिस्ट। सो, अ, होप यहाँ तक की सारी बातें आपको समझ में आई होगी कि <clears throat> micro organisms क्या हैं, उसकी कितनी डिवीज़न है, है ना, और उसके डिफरेंट डिफरेंट का क्या स्टडी है, उसके बारे में मैंने आपको यहाँ पर बताया स्टूडेंट। एक चीज़ यहाँ और ध्यान देंगे स्टूडेंट की, जैसे कि मैंने पहले बताया कि वायरस के बारे में, तो वायरस है ना, वायरस जो है, वायरस का nature bacteria, fungi, protozoa, algae से डिफरेंट होता है, ठीक है ना। तो इसको हम लोग सबके बारे में हम वन बाय वन पढ़ेंगे डिफरेंट और काफ़ी डिटेल से पढ़ेंगे, सब कुछ जानते हुए पढ़ेंगे। तो अभी देखते हैं जो वायरस है, वायरस के स्टडी को क्या बोलते हैं, study of virus is called, is called, study of virus is called virology. Student इस चीज़ को ध्यान देंगे, इसको रिमेंबर भी कर लेंगे आप कि study of virus is called virology. और जो लोग <clears throat> वायरस का स्टडी करते हैं, जो साइंटिस्ट वायरस का स्टडी करेंगे उनको बोलेंगे वायरोलॉजिस्ट। सो इस वीडियो में स्टूडेंट हम लोगों ने, अ, micro organisms friend and foe का इंट्रोडक्शन ले लिया, जाना कि क्या होता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के क्लासिफिकेशन क्या है, उनके स्टडी को क्या बोलते हैं। अगले वीडियो में हम बैक्टीरिया के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे और वैसे ही सारे टाइप्स के बारे में जानेंगे। सो, इस वीडियो में इतना ही। Thank you.